जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ समय से बॉलीवुड को लेकर जो एक बॉयकॉट वाली पूरी लहर थी वो कहीं ना कहीं ठंडी पड़ चुकी है, खत्म हो चुकी है। कंगना रनौत की मूवीज फ्लॉप हो रही हैं, अक्षय कुमार की मूवीज फ्लॉप हो रही हैं, मतलब जो <clears throat> एकदम राष्ट्रवादी नेशनलिस्ट बनकर रहते थे उनकी मूवीज फ्लॉप हो रही हैं। ऐसे में Javed Akhtar साहब का एक ऐसा वीडियो वायरल हुआ जिसमें कि वो जय श्री राम चिल्लाते हुए दिखाई दे। अब कई लोगों का ये वीडियो देखने के बाद माथा ठनक जाएगा कि भैया ये क्या हो रहा है, कई लोगों को अच्छा लगेगा और जाहिर सी बात है कई लोगों को बुरा ही लगेगा और लोग उनको बुरा भला ही कहेंगे। लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि Javed Akhtar साहब को मंच पर खड़े होकर ये कहना पड़ा कि भैया सिया राम का नाम साथ में लेना चाहिए, हिंदू सहिष्णु होते हैं, एक साथ मिलकर रहते हैं, जय सिया राम का नारा लगाना चाहिए। ये सब बातें इनको क्यों कहनी पड़ी, इन सब चीजों के बारे में जरा इस वीडियो में हम लोग जान लेते हैं। दरअसल बात कुछ यूं है कि मनसे के प्रमुख राज ठाकरे के दीपोत्सव कार्यक्रम में पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने जय सिया राम का नारा लगाया। Javed Akhtar ने मंच के सामने बैठे लोगों से भी जय सिया राम का नारा लगाने को कहा। बॉलीवुड गीतकार Javed Akhtar दीपावली से पहले भगवान राम और माता सीता पर टिप्पणी करके चर्चा में आ गए। इस बार उन्होंने भगवान राम और माता सीता को सांस्कृतिक विरासत बताया है। गीतकार जावेद ने मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे द्वारा आयोजित दीपोत्सव कार्यक्रम में बोलते हुए कहा कि उन्हें राम और सीता की भूमि पर पैदा होने पर गर्व है। Javed Akhtar ने कहा कि अगर देश में सहनशीलता कायम है तो वो हिंदुओं की वजह से ही है। दिग्गज लेखक का कहना है कि उन्हें इस बात का गर्व है कि वे भगवान राम और माता सीता की भूमि पर पैदा हुए। Javed Akhtar ने कहा कि हिंदुओं की सोच बहुत बड़ी, उन्हें अपनी सोच बड़ी ही रखनी चाहिए, इसमें परिवर्तन नहीं लाना चाहिए। Javed Akhtar ने आगे कहा कि वैसे तो मैं नास्तिक हूं, लेकिन मैं मर्यादा पुरुषोत्तम राम का बहुत सम्मान करता हूं। भगवान श्री राम हमारी संस्कृति और सभ्यता का हिस्सा हैं। रामायण भी हमारी सांस्कृतिक विरासत है और इसी वजह से मैं कार्यक्रम में शरीक होने आया हूं। जब भी हम मर्यादा पुरुषोत्तम की बात करते हैं तो ख्याल भगवान श्री राम और माता सीता का ही आता है। Javed Akhtar ने आगे कहा कि सीता और राम प्रेम के प्रतीक हैं, उनका नाम अलग अलग से लेना पाप है। जो उन्हें अलग करना चाहता है वो सिर्फ रावण था। अगर आप सिर्फ एक का नाम लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी रावण छिपा हुआ है। मुझे याद है कि लखनऊ, जहां से Javed Akhtar साहब रहने वाले हैं, उन्होंने कहा कि मुझे याद है कि लखनऊ में जब लोग सुबह टहलते थे तो जय सिया राम कहकर एक दूसरे का अभिवादन करते थे। Javed Akhtar ने कहा कि आज के वक्त में असहिष्णुता बढ़ गई। पहले भी कुछ लोग थे जिनके अंदर सहनशीलता नहीं थी, हालांकि हिंदू कभी ऐसे नहीं थे, इनका दिल हमेशा से ही बड़ा रहा है, इसलिए उन्हें अपने अंदर से इस चीज को खत्म नहीं होने देना चाहिए। हिंदुओं को अपने वही पुराने मूल्यों पर चलना चाहिए। अगर हमारी फिल्म शोले आज के वक्त में बनती तो मंदिर वाले सीन पर विवाद हो जाता, शायद मैं और सलीम साहब वो सीन लिख ही नहीं पाते। ये शब्द प्रेम, एकता और गृहस्थ जीवन का प्रतीक है। इन्हें तो एक ने ही अलग किया, उसका नाम रावण था और कुछ भी नहीं। आज जो ऐसा करेगा वो रावण कहलाएगा। उन्होंने आगे कहा कि आप मेरे साथ तीन बार जय सिया राम का नारा लगाएं, जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम।
दीपावली पर आयोजित कार्यक्रम के दौरान उन्होंने ये भी कहा कि भारत में यदि लोकतंत्र कायम है तो इसकी वजह भी हिंदू संस्कृति है। उन्होंने कहा कि असहिष्णुता बढ़ रही, पहले भी कुछ लोग थे जो कि इस प्रकार का काम किया करते थे, लेकिन हिंदू कभी ऐसे नहीं रहे। इनकी सबसे बड़ी खासियत यह थी कि इनकी सोच बहुत बड़ी, अगर इनकी ये खासियत खत्म हो गई तो वे एक दूसरे लोगों जैसे ही हो जाएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बल्कि हमने तो आपसे ही जीना सीखा है। बता दूं कि मनसे द्वारा आयोजित दीपोत्सव कार्यक्रम में Javed Akhtar के साथ सलीम खान और एक्टर रितेश देशमुख भी नजर आए। कार्यक्रम की कई सारी तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर आ चुके हैं, लेकिन जो Javed Akhtar द्वारा जय श्री राम के नारे लगवाने का वीडियो वाला है वो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। कुछ लोग इसे देखकर खुश हैं तो कुछ लोग कह रहे हैं कि अच्छा है Javed Akhtar की अक्ल अब ठिकाने आ गई। जाहिर सी बात है, भारत में अपनी अपनी सोच वाले लोग हैं, तो कई लोग इस बात की बुराई भी कर रहे हैं, लेकिन Javed Akhtar साहब ने जिस तरीके से ये सब बातें कही हैं वो वाकई में कहीं ना कहीं एक बड़े तौर पर सनातन धर्म की एक इमेज को भी दिखाता है। अब कई लोग ये मानेंगे नहीं, बोलेंगे भाई मनसे के मंच पर बैठे थे तो जय श्री राम नहीं बोलेंगे तो और क्या बोलेंगे, तो फिर तो इसको मनसे की एक उपलब्धि बतानी चाहिए हम लोगों को। क्या कहना है आप लोगों का, कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।